चलिए सभी को मेरा नमस्कार चलिए राम राम नमस्कार राम जी पटेल विरेंद्र भारत बारल वीडियो तेक ना मदू पटेल अंकेद कुछ लोगों के नाम उपा चले गए विसाखा सोवेत बिसाल भावना चलिए जल्दी जल्दी सेर कर दीजिए एक मिट का समय निकल के जै कृष्णा सभी को मेरा नमस्कार सर्श्री आकाल चलिए जल्दी से एक मिट का समय निकल के सेर कर दीजिए आज जादा लोगों को मैं share नहीं कर पाया फटापट share कर दीजिए फिर पढ़ना start करते हैं जो लोग नए आए हैं वो लोग subscribe कर लें चलिए अब तीन दिन हम लोग पूरे question discuss करने वाले हैं और इसमें खास बात यह है कि अब हम लोग ब्यापम के question के साथ NTPC के question भी discuss करेंगे न यहां पर जो है वो RRB NTPC के question भी discuss करेंगे MPPSC, MPSI सारे question discuss करेंगे तो overall अब यह हर एक्जाम के लिए रहेगा ऐसा नहीं रहेगा कि ब्यापम के तियारी करने वाले ही आए केबल दिवाकर सर्मा MPPSC का result आजाएगा जल्दी टैंसर नहीं लेना है बस अभी उप्चना हो जाए निव बेच आप निव बेच कभी भी join कर सकते हैं क्योंकि offline यह जो online classes हमारी चलती है यह recorded भी मिल जाएगी आपको है ना करन चलिए जल्दी से share कर दीजिए फिर हम लोग पढ़ते हैं जीतू भहिया ठीक है ठैंक यू सो मज़ दीराइज चलिए दिख्षा पटेल सभी को मेरा नमस्कार सभी का नाम नहीं ले पा रहा हूँ मैं चलिए तो आज टाइमिंग सुली जीए सभी लोग टाइमिंग को देकर बहुत ज़्यादा कंफूज रहते हैं तो टाइमिंग में आपको पहली बताया कि आज हमारा फ्राइडे है तो फ्राइडे हमारी क्लास कब रहेगी दोस्तों तो याद अखिए का यह रहती है हमारी फ्राइडे क्लास जो रहेगी हमारी तो यह रहेगी, दस बज़े रहेगी, इसके लाभा Saturday मतलब कल, क्लास कितने बज़े रहेगी? नो बज़े रहेगी, संडे इसट इसके हैं, बस यही चेंज हुआ है, तो अब दो सकते हैं, आ ज्यान वे प्र्द मैं मिल जाएगए, यह है srpa srpa 1401 इस court को जो है वो आपको apply करना है तो 249 में यह course आपको मिल जाएगा इसके लावा geography special बेच हमारा already चल रहा है और quality special इसमें 3-3 दिन class होती है Monday, Tuesday और badness day geography की class होती है और उसके quality की class होती है इसमें Thursday, Friday और Saturday, quality की जो fees है यह है 299 है और geography special की जो fees है यह है 399 यह offer कीवल बन मन्त इसी मन्त के लिए है इसके अलावा फिर fees 100-100 रुपे आपकी प्लस होते चलेगी और MPGS special के बेच already complete हो चका है recorded page आपको मिल जाएगा इसमें 46 lecture हुए है 3-4 lecture बाद में और add हो जाएगी तो 50 lecture आपको इसमें मिल जाएगे चलिए आज का हमारा पहला question आपके सामने आगया है जल्दी से answer बताईए पटापट history का new page भी start होने वाला है ठाक और साफ quality जैसे complete होगा उसके बाद start होगा ही जल्दी से share कर दीजिए जो लोग नए आये हैं बो लोग सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें देखो डिसलाइक करके तो पहले ही चला गया था कोई बंदा हमारी teaching style मैंने पहले भी बताया था यह दारू की बोटल की तरह होती है कुछ लोगों को पसंद आती है तो कुछ लोगों को क्या है इससे allergy होती है चलिए आज का पहला question जो है वो आपके सामने है जल्दी से आपको बताना है नेम लिकित में से सही mail आपको बताना है मेज करन है यह जल्दी से बताईए कौन सा आपको बताना है कि कौन सा सही नहीं है बाकी तो तीन जो ओप्सन दिये वो सही दिये है आपको बताना है कौन सा इन में से सही नहीं है राम जी पटेल नमसकार चलिए आंसर बताईए जल्दी से देखो यहाँ जिले दे दिया था हाला कि आपको पढ़ना नहीं है जिले याद नहीं रखना है अधरवाइस आप कितने जो है वो याद रखेंगे जले लेकिन फिर भी कॉमन सेंस कहीं लगता है तो फिर आपको आपको निकालते कहा है आना चाहिए करेंट अफैस में पढ़ा दूगा एक्जाम के पहले एक्जाम के प मैं अग्चा पड़ते है यह जहारखन में पड़ता है तो इसके साब से ओपसन दिखा जाएगा तो भी जवू अंसर कहा है नहीं है तो यह राइट आंशर के आएगा आपका भी यह यह यहार रखेगा क्योंकि बालमी की नेशनल पार कहां पर है बिहार में है पैंच तो आपको पता है नागपुर में भी है और इसके लाबा हमारे यहां सिउनी जिला भी टच होता है और फिर कहां टच होता है तो यह आपको पता है छिंदवारा जिला भी टच होता है C option क्यों लगा रहे हैं सारे कि सारे मुझे समझ में नहीं आ रहा है C तो बैसे ही नहीं आएगा ना कोशन ही नहीं पढ़ रहे हैं आप इसमें क्या लिखा हुआ है आपको बताना है कि कौन सा जैवो परियूजना के साथ जैवो सुमेली तो नहीं है तो यहां पर पैंच लिखा हुए इसका मतलब क्या है नाकपुर में भी आता है यह छिंदवारा में भी आता है और सिउनी में भी आता है तो यह option तो आए गए नहीं common sense वाली बात है यह तो फिर हम देगो online पढ़ाना छोड़ देंगे ऐसे answer नहीं लगाना है आपको इसके अलावा भी लगा सकते है था हजारी बाग आपको पता हुन अच्छी जहार खंड में है और बालमी की कहां पर है तो यह बिहार में है तो answer क्या आएगा option अजाएगा B बालमी की नेशनल पार कहां पर है दोस्तों तो यह याद रखिएगा यह है बिहार में है यह केलियर हुआ हजारी बाग का पतार हमने पढ़ा है क्लास में वो कहां पर है जहार खंड में है धीरज तीनों जिले लिखाए हैं हमने आपको भूला भी था MP प्लस महराश्ट लिखाते हैं उसके बाद फिर मैं बताता हूँ कि वहां पर नाख्पुर जिले हैं और हमारे यहां सीवनी जिला और कौन सा जिला है छिनवाडा जिला है चली अब आपको बताना है देश्ट का पहला या विस्प का पहला आपको बताना है विस्प का पहला go aberrant मदप्रदेश के किस जिले में इस्तापित किया गया है और 2019 में अभी बोला है कि मदप्रदेश में दूसरा गो अबेरन कहाँ पर इस्टेबिलिस किया जाएगा जल्दी से बताना है दोनों आंसर ओफलाइन क्लास कब से स्टाट होगी ऑफलाइन गवर्मेंट जब भी बोल दे तब स्टाट हो जाएगी हम तो स्टाट करने के लिए ही बैठे हुए हैं चलिए जल्दी जल्दी बताईए भटाबट बहुत ही अच्छा कोश्चा नहीं कमेंट करके यह भी बताना है 2019 में दूसरा गो अब भेरंड दूसरा गो अब भेरंड मद्वर्देश का दूसरा गो अब भेरंड कहां पर बन रहा है प्रस्तावित है यह क्लास में पढ़ाया भी यह मैंने आपको चलिए जल्दी से बताईएगा इसका राइट आंसर आजाएगा बी आंसर आजाएगा इसका तू इसका राइट आंसर कह जाएगा बी आजाएगा और इसके अलाबाद दूसरा गो अब भेरंड कहां पर प्रस्तावित है तो यह है बसामन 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 मामा कहां पढ़ता है यह तो बसामन मामा यह है दोस्तों, रीवा में है यह, टोंस नदी के किनारे है, और टोंस नदी के किनारे ही यह, बनने वाला है, दूसरा गौ अब बहरन, रीवा जिले में बनेगा है न, सर्वेज कुमार पटेल, यह सर, सही अंसर है, बस आपको जिला याद है, बस आवन मामा, यह सर, सत्यम सुकला, चलिए आप बढ़ते हैं आगे तो रीबा जिला याद रखें तो जिला भी पूछ सकता है और यहां आपको पता है कि गाउं यह दिया आप से पूछेगा तो आपको पता होना चाहिए सालरिया सालरिया यहां पर बना हुआ है सालर या ग्राम में ये भी लिखा हुआ है देखिए PDF जिसको नहीं मिल पा रहे ही तो टेंसर नहीं लेना है दो तीन दिन में मैं कहा है इसी पे ही जो है बो लिंक में डाल दूँगा ताकि आपको सारी PDF मिल जाएगी निमने में से आपको फिर से बताना है मिस मेच कौन सा है जल्दी से बताईए identify मिस मेच pairs from the following जल्दी से बताईए इन में से मिस मेच बताना है कोशन जरूर दिहान से पढ़िएगा जल्दी से बताईए MPSI में भी ये कोशन पूछा था और इसके अलावा फिर यही कोशन पूछा था जेल पहरी में भी जल्दी से बताईए इंद्रा सागर खंडवा में है तो राइट आंसार है ये तो इसके रावा पगारा भूपाल में है क्या जल्दी से बताईए नहीं है ना पगारा बांथ कहां पर है दोस्तों तो ये मुरेना में है आपको पहले क्लास में भी पढ़ा है कहां पर है पगारावान तो ये मुरेना में है और आसन नदी पर है ये मुरेना में आसन नदी पर है ये लिख लिजिए पगारावान कहां पर है मुरेना में पहसरी बान तो आपको पता है कि कहां गौलियर में है गुलाव सागर ये भी ह कस किए गए है इसके लाबा मद्प्रदेश का पहला सिचाई टैंक कौन सा है जल्दी से बताईए बहुत ही अच्छा जो है वो कोशन है ये जल्दी से बताईए जहलक मती पगारा या फिर बंजारा या पलक मती हाला कि ब्यापम का जो कोश्चन आये था वो थोड़ा सा अलग था ये जल्दी से बताईए मद्विदेश का पहला सिचाई टेंग कौन सा है उन्होंने पूछा था मद्विदेश का पहला सिचाई टेंग जो भुपाल के नजदीक है ये ऐसा कुछ ऑफ्सन दिया था बहुत ही सुंदर पढ़ाते हैं ठीक है अभी तो कुछ नहीं डिसकस कर रहे हैं चलिए थैंकियू सो मच पुस्पेंद्र चलिए आंसर बताईए जल्दी से सही आंसर हो जाएगा बहुत सारे लोग सही आंसर दे रहे हैं इसका डिस्क्रिप्शन है नहीं है आपको मिल जाएगा पलग मती बांग तो ये या रखीगा रायसें जिले में है और ये पहला सिचाई टेंक बनाए गया था और दूसरा बनाए गया था बाला घट जिले में दूसरा बनाए गया था बाला घट जिले में वो पहला बनाया गया था पलकमती सिचाई टेंक तो इसे या तखिएगा irrigation जैबू टेंक था ये MP का first चलिए अब आगे जाते हैं और आपको बताना है रिहंद नदी का जल गरंड, catchment area of रिहंद river damage in which of the following, अब आपको बताना है, question बहुत ही ध्यान से पढ़ना है रिहंद नदी, बांद का, जल गरंड, छेत्र निम्न में से किन जिलें में आता है जिले में या फिर state में है ना, यहाँ state हो जाएगा जैसा question आया है, गलत question है तो मैं गलती discuss करता हूँ लेकि उसे मैं बता दूँगा कि कहाँ पर गलत है ब्यापम में कई लोग इसमें भी confused होते हैं और छोड़ देते हैं ऐसे question बोले यहाँ तो जिला लिखा हुआ है और यहाँ तो जिले ऑफ्सन नहीं दियें कुछ लोग क्या question छोड़के जाते है, question नहीं छोड़ना है आपको चलिए जल्दी से जल्दी share करते चलिए सबी लोग को कल एक एक दोस्त को लेकर आना है, कल अच्छे दमाकेदार question करेंगे हम लोग सारुप खान चलिए ओ, सारुप खान, thank you so much, सारुप खान भी आते हैं हमारे यहाँ पर रिया चक्रवर्थी भी आती है अब कंगनर अनावद भी आईगी लगता एक दो दिन में रियन नदी, बांध का जल्द, गरंट, छेत्र बताना है आपको catchment area, जल्दी से बताईए फटा बट क्या होगा answer, देखो क्योंकि catchment area का मतलब है कि इसकी कुई साहक नदी होगी वो कहीं नदी आप से यह पूछता है दोस्तों कि रियन परियोजना किन दो राज्यों के मद्ध सस्यूक्त परियोजना है तो आपको लगाना है मद्ध प्रदेश PLUS उत्तर प्रदेश लेकिन यहांपर पूछारा है जल् गरंठ छेत्र का मतलब होता है catchment area जल गरंठ छेत्र तब इसमें क्या क्या जाएगा तब इसमें जाएगा मद्ध प्रदेश आजाएगा प्लस यूपी भी आजाएगा प्लस जह वो चतिस गड़ भी आजाएगा कोशन जो है बहुत ध्यान से पढ़ना है उसके बाद लगाना है कोशन गलत नहीं होता है बहुत ही कम रेर कंडिशन में है कि MPPC के कोशन बस गलत होते हैं बाकी कोई कोशन जो है को गलत बहुत ही कम मिलेंगे आपको चलिए सारुख खान आप पहचानते हैं केरियर फावर में यस मुझे याद आरा है सारुख खान आप हमसे पढ़े हुए है चलिए अब आपको बताना है रिहंद मैं आपको पहले बताता है सोन नदी की सायक नदी है यह न और इसे क्या है गोविन पल्लवबंध भी जह वो कहा जाता है या रखेगा गोविन बल्लवबंध सागर भी कहा जाता है रिहंद बांध को आप यहां पर जाएए निमलिखित में से कौन सा विस्व का पहला राष्टी उद्यान है जल्दी से आपको बताना है बाकी कोश्चन आपको नहीं पढ़ना है तो कोई दिक्कत नहीं है पहला आपने पढ़ दिया है बिस्व का पहला राष्टी उद्यान जल्दी से बताना है धीरा ज़र आप कन्फ्यूस हो गये हैं ये वाली बात नहीं वो अलग है वो बांड सागर का बता रहे हैं आप आप थोड़ा सा कम पढ़ें लेकिन अच्छा पढ़ें चलिए जल्दी जल्दी सेर करते चलिए पड़ा पड़ा सेर करते चलिए विस्व का पहला राष्टी उद्यान बताना है आपको यलो इस्टोन नेशनल पार्क है गरीन इस्टोन है पेंक इस्टोन है या ग्रे इस्टोन है जल्दी से बताना है आपको अठारा सब आत्तर में स्टेविलिस हुआ था और उस समय अमेरिके राश्पति जिन्हों ने इसका उद्गाटन किया था उनका नाम था टेकिना उलाइसिस ग्रांट उलाइसिस ग्रांट इनका नाम था तो इनने भी याद अखिएगा तो सही अंसर जाएगा दोस्तों यलो स्टोन नेशनल पार्क कहां पर है यह तो यह यूएसे में है याद रखिएगा और यह पहला हमारा विस्व का नेशनल पार्क था यह जबकि भारत का नेशनल पार्क पहला यदि आपसे पुछेगा तब आपको क्या लगाना है जिम कॉर बारत का पहला नेशनल पार्क है या रखेगा 1934-1935 में यह इसे याद रखिएगा इसके लाबा मतब्रदेस का पहला नेशनल पार्क कूछेगा तो आपको लगाना है काना किसली नेशनल पार्क चलिए तो यह इसे इस्टेबिलिस हुआ है उनेश्ट में हमने पड़ा था तब इसे कहें नेशनल पार्क बनाया गया था। अब आपको बताना है ये है यलो इस्टो नेशनल पार्क, आगे भी डिस्कस करेंगे कभी। अब आपको बताना है गुरू गहासीदास राश्टी उद्ध्यान का निर्माण बर्स क्या है। चलिए मज़ा आ रहा है शेयर करते चलिए फटा-पट मज़े नहीं लेना है आपको पढ़ना भी है सबी लोगों को यह सुवम रग्मन्सी बुडवाफे लोग सबसे बड़ा है जल्दी से शेयर कर दीजिए गुरू घासिदास राष्टी उद्ध्यान का निर्मान भर्स आपको बताना है लोजिक आप यह लगा सकते हैं गुरू घासिदास तो आपको पता है चतिस गड़ में है यह राष्टी उद्ध्यान तो चतिस गड़ के तो आपको याद होंगे नहीं लेकिन आपको याद रख तो संजे गांदी नेशनल पार्क नहीं है ये संजे डिवरी नेशनल पार्क ये हैं हमारे यहां पर और ये इस्टेबिलिस हुआ था 1981 में और आपको पता है कि जब विभाजन हुआ संज 2000 में तो 36 गड़ अलग चला गया और 36 गड़ में इसका भाग कोश चला गया और वही नेशनल पार्क का नाम फिर इन्हों ने क्या है चेंज कर दिया 2002 में 2002 में फिर क्या है कि इसका जितना भी भाग आता था वहां सरगूज झुले में तो उन्होंने किया इसका नाम चेंज कर धिया और इसका नाम रख दिया गुरू घासी दास राष्टी उद्ध्यान तो ये हैं 36 गड़ में लेकिन इस्टेविलिस अभी हुआ है यदि आपसे नाम पूछे कि नाम कब चेंज किया 2002 में नाम चेंज कर दिया है और जिनका कारिकाल जो है वो समाप्त हो चुका है और ये USA के किस विद्याले में बित्य के प्रोफेसर हैं जल्दी से आपको बताना है finance के जो है वो professor है ये जल्दी से आपको बताना है professor of finance तो आपको पता है बहुत ही famous वैक्ति है जिनका नाम क्या है राजन साथ हमारे रगुराम राजन अच्छा ये विलासपुर में है क्या चलिए शौरी सौरी विलासपुर में होगी लेकिन 36 गड़ में है यह उनिवर्सिटी है ना यहां पर राजाई जल्दी से बताना है इसका रगुराम राजन यह कहा के प्रोफेसर और फाइनेंस है जल्दी से बताईए एंटी पीसी का कोशन है कई लोग अब तुक्का मारते हैं यदि आपने निउस नहीं पड़ा फिर ऐसे कोशन आपको नहीं बनेंगे याद रखिये का ना चलिए तो यह हैं बूत स्कूल सिकागो ना यूनिवर्शिटी और सिकागो कही यह भाग है यह तो यहीं पर है यह याद रखिये का यह प्रोफेसर और आपको पता है रगुराम राजन का जन्म हुआ है बूपाल में याद रखियेगा आपको बताना है तो यह है रखुराम राजन इन्हें आप जन्म कहा हुआ है तो भूपाल में हुआ है इन्हें रखियेगा अर्थ सास्त्री भी है यह आई-ाई-टी दिल्ली से पढ़ाई किया है आई-ाई-म एमदाबास से पढ़ाई किया है इन्होंने काफी इंटेलिजेंट परशन है अब आपको बताना है भारती रेलवे ने किस बर्ष तक सुन्ने कारवन उस सर्जन प्राप्त करने का लक्ष से रखा हुआ है जल्दी से आपको बताना है इन्होंने जीरो कारवन कि उस्सरजन कbliश मीरा और इसका लक्ष रखा है जल्दी से आपको बताना है 14 जितनी ही कोईले से जो ठेन चल रहे हैं है न उन ठेन को जह हो बंद कर दिया जाएगा तो जिससे क्या हो जाएगा कार्बन रूसर्जन जा है वो रेलवे के द्वारा जीरो करने का लक्ष रखा गया है जल्दी से बताईए अच्छा कोशन है यह बहुत ही प्यारा कोशन है ठीकर ना बिल्कूल सही है राइट आंसर है बहुत सारे लोगों का करूना दिवाकर सर्मा तो यह है 2030 या रखेगा 2030 हरित क्रांती वाला यह चल रहा है इसमें हरित ट्रेन वाला हरित ट्रेन योजना तो इसी से संबंदित है यह या रखेगा 2030 में कहा है जितनी भी कोईले से चलने वाली ट्रेन है उनको बंद कर दिया जाएगा सारी जो है वो क्या है इलेक्ट्रिकल हो जाएगी अब आपको बताना है कि सामेदिक कानून के माद्याम से भारत और पाकिस पाकिस्तान सुसंद्रिता नियम 1947 या फिर आपको बताना है भारती विवाजन अदेनियम 1947 या फिर पाकिस्तान विवाजन अदेनियम 1947 क्या होगा सही आंसर 1947 सो राइट आंसर है यह तो आपको पता है अब आपको बताना है उस बिल का क्या नाम था चलिए जल्दी जल्दी सेयर करते चलिए एक मिट का समय निकालके जल्दी से सेयर करना है और ये अधिनियम जो था ये 18 जुलाई को पास हुआ था ब। ब। बिटेन की संशद में अठारा जुलाई को क्या है ये ये पास हो गया था और उसके बाद फिर ये पंदरा अगस्त उनीस सेतालिस को क्या है लागू हुआ था और इस दिन फिर क्या है दो 14 अगस्ट नाइट में या फिर 15 अगस्ट को आपको पता है कि भारत जो है सुवसंत्र हो गया था तो सही आंसर है देखो बहुत सारे लोग गलत आंसर बता रहे हैं सी वाले से तो टोटली जै वो नाराज हुआ रखेगा है ना भारती बिभाजन अधीनियम नहीं था वो भारती सुवसंत्र था अधीनियम 1947 है इतना फैमस कोशन आप से गलत हो रहे है तो फिर हम ऑनलाइन पढ़ाना चोड़ देंगे या रखना तो यह कब पास हुआ था या बखिएगा 18 जुलाई को पास हुआ था ये और उसके बाद 15 अगर्स को फिर गया है भारत यह वो सोसंत्र हो गया था यदि आपसे कोशन यह पूछता है भारत और पाकिस्तान का बिभाजन किस योजना के तहत हुआ था तब आपको लगाना है माउंड वेटन प्लान ये भ कोई बात नहीं कोशन यहां गरत होगा ना लेकिन वो एक्जाम में गलत नहीं होगा इसलिए प्रक्टिस क्लास लगाई जा रही है ताकि आपको क्या है बहुत सारी चीजें सही पता चले तो यह आप रखिएगा बाकिसम कोच है नहीं है फाल्दू चीजे हैं यह मैंने आधार जिसको बनाया था आखरी योजना थेके ना थर्ड जून प्लान भी कहा जाता है यह माउंट विटर्ण प्लान को आधार बनाया गया था यह बात आपको याद रखनी है पीडिएफ में आपको मिल जाएगी सारी चीजें चले अब आपको बताना है भारती ओलंपिक संखे बरतमान अध्यक्ष खोन है जल्दी से बताईए एंटीपीची का कॉष्चन है और याद रखिएगा एक तो जो है वो एक या दो बुक से कॉष्चन आते हैं करेंट में एंटीपीची में जितनी भी जो है वो बुक हैं 2019 में चर्चे में रहें दो जार बीस में लेकिन बस आप सपूर्ट करें भारतिय ओलंपिक संखे बरतमान अध्यक्ष को ने जल्दी से आपको बताना है ठीक है ना चलिए जल्दी जल्दी सेर करते चलिए ऑफशन डी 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 कुछ लोग सी वाले भी है ऑफशन डी जो है वो राइट आंसर है ना नरेंद्र दुर्वत्रा तो ये हैं 2017 से हैं ये अभी भी बने हुए है 2017 से अव तक तो ये हैं और आपको पता है भारती ओलंपिक संग का मुख्याला कहां पर है तो इसका मुख्याला या रखना है नई दिल्ली में है इसका मुख्याला है तो ये है नई दिल्ली में दिल्ली या फिर नहीं दिल्ली यहां पर इसका मुख्याले है चलिए अब आगे बढ़ते हैं तो यह है नरेंद्र कुमार नरेंद्र बत्रा इन्हें देख लीजिए इसके अलावा फिर आपको बताना है हां और एक कोश्चन जो है वो ओलंपिक से जरूर आता है एंटी पीसी में आद रखेग जल्दी से आपको बताना है यह आपको उपन्यास बताना किसने लिखा हुआ है वेंड डिम्पल मेट रिसी तो आपको बता है अभी डिसी कपूर की डैज भी होगी तो यह करेंट का कुश्चन भी है यह चलिए जल्दी जल्दी सेयर करते है चलिए फटा फट बिरेंद्र किसने लिखा है वेंड डिम्पल मेट रिसी चेतन भगत राहुल मेटा निदी चनानी या संध्या मेनन चेतन भगत तो ऐसा लिखेंगे नहीं यह आप्शन वाले से मैं सक्थ नाराज हूं एकदम यह तो चेतन भगत किया इतनी फुरसत नहीं है कि वो किसी पर्सनल लाइफ के बारे में लिखेंगे ना चलिए जल्दी से बताईए अब तीन आप्शन जो है वो बचे हुए है कोश्चन तो आंसर तो मुझे भी नहीं पता जल्दी से बताईए क्या होगा राइट आंसर सोवित कुमार डी आप्शन बोल रहे हैं आप कोमल तिरपाटी ए तो नहीं हो आई होप आपको पता हो तो वेंड इंपल मेट रिशी तो यह यार रखे है किसने हैं लिखा है यह संध्या मैनन ने लिखा है तो यह है संध्या मैनन इनको यार रखें यह तीक है ना यह दिखाई दे रहा है तो यही है इनका कवर वेंड इंपल मेट रिशी अब आपको बताना है Olympic Chinn का Earth क्या है जल्दी से बताईए Olympic Chinn आपको बता है जिसमें 5 रिंग है और अब आपको ये बताना है इसका Earth क्या है NTPC का कोशन है बाट दुस्दा Olympic Second वियापप में भी आ चुका है जल्दी से बताईए पड़ा बड़ सेर करते चलिए तो राइट अंसर आजाएगा continuity ना निरंतर रुता जो है वो इसका जो है वो राइट अंसर आजाएगा ओलंपिक चिन में आपको पता है पाँच रिंग है ये देख लीजिए ये इतने रिंग है इसमें पाँच रिंग है जिसमें से पाँच कलर में है याद रखेगा ये ये दिखाई दे रहा है आपको पाँच कलर में है यदि आपसे पूछ लेता है कि रेट कलर किसको बताता है तो ये अमेरिका को बताता है याद रखेंगे किसको रिप्रेजेंट करता है अमेरिका को रिप्रेजेंट करता है इसके राबा हरा कलर किसको रिप्रेजेंट करता है और अस्टेलिया को रिप्रेजेंट करता है ये जरूर याद रखेंगा कई एक करता है इसके अलाबा फिर काला कलर तो आपको पता है आफरीका को रिप्रेजेंट करता है आफरीका महादीब को इसके अलाबा फिर यूरोप को रिप्रेजेंट करता है तो यह याद रखेगा नीला कलर यूरोप को represent करता है चलिए यह पांचों कोश्चन आये हुए है इनको याद रखिएगा अब बढ़ते हैं आगे किस भारती लिखक ने things to leave behind पुस्तक में कुमाईयों की पहाड़ियों का वर्णन किया है जल्दी से आपको बताना है बहुत ही अच्छा कोश्चन है यह यह भी व्यापाम का कोश्चन है एंटी पी सी क्या जल्दी अल्दी बताते चलिए करेंट के कोश्चन है यह सारे के सारे फाइब कॉंटिनेंटल को रिपेजेंट करता है हो गया है यह जल्दी से बताईए शेयर करते चलें फटा फट तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नमीन गोखले ना नमीता गोखले नमीता गोखले है और इन्होंने जह वो बुक लिखी है और इसमें कुमायू की पहाड़ी कहाँ पर है आपको पता होना चाहिए कुमायू की जो पहाड़िया है या गड़वाल की जो पहाड़िया यह है उत्तरा खंड में कहाँ पर है दोस्तों उत्तरा खंड में है इन्हें या रखिएगा कुमायू गड़वाल आपने सुना होगा ये छेत्रिवी चर्चे में रहते हैं कुमाईव गडवाल पहले क्या है पहले ये आते थे किसके अंडर में आते थे ये नेपाल के अंडर में आते थे लेकिन बिटिस जो है वो भारत के साथ एक सुगोली की संदी हुई थी और उसी के तौरान कुमाईव और फिर क्या है गड़वाल को क्या है बिटिस भारत में मिला लिया गया था नेपाल को हराकर तो अभी यह लोग बोल रहे थे कि हमें क्या है यह बापस आईए यह लोग तो कुछ भी बोलते रहते हैं चलिए तो यह है नमीता गोखले एक ना याद रखें इनको भी यह बुक फ्रीडम टेल एक पच्चिस मील लंबा दर्रा है जो अमेरिकी क्रांती को बहतर तरीके से दर्साता है आपको यह प्रसिद्ध एतिहासिक मार्ग किस अमेरिकी सहर में मिलेगा जब मिलेगा तब आप जाओगे यहाँ पर बुक मिल जाएगी टेके ना बुक का कल मैं आपको डेमो जाएगी पेज अबलेबल आज कम्प्रेट हो चुका है तो मैं आप दे दूँगा आज मैंने दस बारा लोगों को सेंड भी किया था आप लोग को भी मिल जाएगा नेक्स्ट वीक से बुकिंग चलू हो जाएगी बुक की चलिए तो इसका सही जाएगा बोश्टान सहर है ना बोश्टान सहर आपको पता है बहुत ही फेमस है और ये कहां का सहर है तो ये है बोश्टान जो है वो क्रांती आपने सुना होगा तो ये भी याद रखना अमेरिका का जो है वो सहर है और ये दर्रा कहां पर मिलेगा एक तो जो है वो खेवर दर्रा ये भी आपको याद रखना है पाकिस्तान में है खेवर पास खेवर पास कहां पर है ये पाकिस्तान में इसे याद रखिएगा खेवर पास एक एलिफेंटा पास है एलिफेंटा पास एलीफेंटा दर्रा, यह कहाँ पर है, यह है स्री लंका में, इसे भी आद रखना कई बार एक्जाम में पूछा गया है, स्री लंका में है यह, और यह कौन सा पास हो गया है, फ्रीडम ट्रेल पास, इसके अलाबा दोस्तों और कुछ याद रख सकते हैं, आप याद रखना है गोलन पास और बोलन पास बोलन दर्रा बोलन दर्रा ये भी पाकिस्तान में है अफगानिस्तान और पाकिस्तान की बाउंडरी पर है ये इसके लावा गोलन पास गोलन ये भी कहा है पाकिस्तान में है बोलन गोलन खेवर पाकिस्तान में है इसके लावा एलिफेंटा कहां पर ह स्री लंका में है और फ्रीडम ट्रेल कहां पर है तो ये है दोस्तों USA में चलिए अब बढ़ते हैं आगे अब बताना आपको आधुनिक सक्ति साली चुम्मक किस्ते बनते हैं NTPC के कुशन है जल्दी से बताईए फटा फट सेयर करते चलिए ये भारत जो है वो हाओधी मोधी ये प्रोग्राम आयो जीत हुआ था वेरी गुड चलिए जल्दी जल्दी सेयर करते चलिए आज जोस नहीं दिख रहा आप लोगों में कई लोग को Saturday उनको पता ही निए ज़ता क्लास स्टार्ट होती है हमारी दीरे दीरे आते हैं संडे तक प्रोपर तरीके से आते हैं लोग और मंडे फिर ओफ हो जाता है आदो एक सक्ति साली चुम्मक किस्ते बनते हैं अच्छा कोशन है जल्दी से पताईए option जया है वो C, D, C, B, या फिर A, क्या होगा दीरज, D, ठीक है ना कुछ लोग बोल रहे हैं C, गरीमा तिवारी, C, अमित यादाव, C, सुवम राय, C, चलिए, लेको option यदि हम लोग निकालते हैं तो आपको पता है C या D ही answer आएगा, दो option तो वैसे निकल रहे हैं, C आएगा, नहीं तो D आएगा, जल्दी से बताईए क्या आएगा, तो राइट answer आजाएगा दोस्तों, option जया है वो C, राइट answer आजाएगा, ऐलूमिनियम होता है, इसमें कोबाल्ट होता है, और क्या होता है, और होता है, निकल होता है, या दखिएगा, अब आपको बताना है, जब नीबू के रज को खाने के सोडे पर डाला जाता है, तो उसमें तेज वो उफान आता है, तो उसमें कौन सी गेस होती है, आपको बताना है, जल्दी से आपको बताईए, आपको बता है, तो वो है, carbon dioxide, बहुत easy question है, कई बार question ये पुछ लेता है, cold drink में कौन सी गेस मिलाई जाती है, तो भी आपको लगाना है carbon dioxide या दखिएगा, इसके अलाबा सबसे ज़्यादा जो है वो, सर्वाद एक, green house gas, green house gas, कौन सी है, तो भी आपको लगाना है, MPPAC 2019 का question था, तो वो भी है, CO2 या दखिएगा, carbon dioxide, लेकिन question ये भी आता है, कि, देखिए बहुत अच्छा प्यारा question था, ये, non-polluting gas, कौन सी कहलाती है, ये, ऐसी कौन सी gas है, जो, प्रदूशन नहीं फैलाती है, या दखिएगा, तो आपको carbon dioxide, अक्षाइडी लगाना है, non-polluting, जो है, वो gas कहलाती है, ये, प्रदूशन नहीं फैलाती है, बलाई, जो है, वो ये, प्रद्वी को कहा है, गर्म करती है, ये, global, जो है, वार्मिंग के जेम्बेदार है, लेकिन ये प्रदूशन नहीं फैलाती है, लेको कितनी अच्छी बात बताईएं आपको, चलिए, अब आपको बताना है, GST लागू करने वाला पहला देश कौन सा है, फटावड बताईए, GST आपको बता है, 1 जुलाई 2017 से लागू हुआ है, जल्दी से देखे न, वन टेक्स, वन नेशन, ये इसका टेक लाइन भी है, तो उसी सी याद रख सकते हैं अब, एक नेशन और एक क्या हो जाएगा टेक्स, तो बन जीरो बन याद रहेगा, ये सम्मिदान संसोदन है हमारा बन जीरो बन, और एक जुलाई 2017, और एक जुलाई को ही क्य मनाया जाता है, जी एश्टी जो है वो दिवस भी मनाया जाता है, तो ये भी याद रखें, जी एश्टी डे और डॉक्टर डे, एक ही दिन जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, अब आपको यहाँ आंसर बताना है, तो आफसन जो है वो फ्रांस आ जाएगा ना, फ्रांस है वो इसी ने लागू किया था है ना तो ऐसा भी आद रसकते हैं फर्स्ट फ्रांस ने लागू किया था जी एश्टी बाकि और भी कोश्चन इसके बारे में डिस्तस करेंगे अब आपको बताना है एक मुस्लिम संथ थे जो उस जगे पर रहते थे जहां फतेफुर सीक्री का निर्मान किया गया जल्दी से आपको बताना है कि फतेफुर सीक्री में इन में से किसकी दर्गा है सिंपल भासा में कहें आसान भासा में ठीक है ना जल्दी से बताईए सेर करते चलिए फटा-फट एक मिर्ट सेर हो जाए उसके बादी में एक्स कोश्चन बोलूँगा जल्दी से बताईए 10-12 कोश्चन और बचे हुए है फटा-फट सेर करते चलिए किसकी दर्गा है तीन दर्गा बहुत ही फहमास है आपको पता है हमारे भारत में तीन दर्गा में से आपको यार रखना है सेख सलीम चिस्थी इनकी दर्गा कहां पर है दोस्तों इनकी फटेपूर सीक्री में फटेपूर सीक्री इनकी दर्गा आपको यार रखने है फटेपूर सीक्री आपको पता है उत्तर प्रदीस में पढ़ता है इसके लाभा एक और फैमस प्रशनाल्टी है निजामुद्दीन ओलिया इनकी दर्गा कहां पर है तो इनकी दर्गा है दिल इसके लावा आपको कोई भी दरगा याद नहीं रखना है अजमेर में है चलिए बढ़ते हैं आगे अब आपको बताना है तो यह है सेख सलीम चिस्ती और अकबर के जह है वो यह क्या है सूफी गुरूवी थे और इनी की जह है वो क्या है दौाओं से जह है वो सीख हुआ था गोलते हैं जैसे हम लोग कहा है जहांगीर के नाम से जानते हैं अब आपको बताना है ओलंपिक सब्द ओलंपस से आया है और यह कहां से लिया गया है जल्दी से आपको बताना है नदी से आया है या पर परवस्द से आया है या दीप से आया है या फिर नॉन आप दिस आया तो जितने भी टॉपिक है उलम्पिक से उसको तैयार करना है आपको MPSI बहुत जादा पूछ लेता है इस्टेटिक जीके जितना ज्यादा पढ़ सकते हैं उतना ज्यादा पढ़ें आप 10-12 क्लास डली हुई है हमारी लगवग 32 लेक्चर डले हुए है इस्टेटिक जीके के और मैं जो है वह इने 50 कर दूँगा NTPC के पहले इन टॉपिक को जरूर पढ़िएगा चलिए ओलम्पिक सब्द आपको बताना ओलम्पस से आया है तो यह किस से आया है यह परवत से लिया गया है ना ओलम्पस परवत आपने सुना होगा ओलम्पस परवत तो यह कहाँ पर है मंगल गरह में है यही से आया है यह ओलम्पिक सब्द यह दिखाई दे रहा है सोर मंडल का उच्छा परवत है यह ओलम्पस मौंस परवत भी बोल साना आपको रादा मोहन कप का संबंद किस खेल से हैं जल्दी से बताइए निक्स ओलंपिया भी बोलते हैं वेरी गुड भावना निक्स ओलंपिया या ओलंपिया परवत कि जल्दी से सेर कर दीजिए सबी लोग लाइक कर दें एक बार समय निकालके चलिए तो राइट अंसर आजाएगा दोस्तों कुछ लोग बोल रहे हैं बी कुछ लोग बोल रहे हैं डी दिवाकर सर्मा जल्दी से बताइए अमित यादाओ B कुछ लोग D बोल रहे हैं कुछ लोग B बोल रहे हैं रादा मोहन कप तो यह आपको बता है किस से संबंदित हैं यह पोलो से संबंदित कप हैं या रखेगा पोलो से संबंदित कप हैं पोलो के अधी हम बात करें तो इसमें चार खिलाडी होते हैं या रखे, कितने खिलाडी होते हैं, चार खिलाडी होते हैं, एक, दो, तीन, चार, कितने खिलाडी होते हैं, चार खिलाडी होते हैं, या रखेगा, MPPSC 2017 में पूछा था बाटर पूलो में कितने खिलाडी होते हैं, तब आपको या रखना है देखो कितने सब दो रहे हैं एक दो तीन चार पांट छ stubborn तो बार्टर पोलो में पुछेका कि नगना है चार लगने आपको फिलाडी कितने होते हैं तो याद रहेगा छलिए इसके अलावा प्रध्वी पाल-सिंग यह भी आपको यार ठाना है क्लास कफ ये भी किस से संबंदित है पोलो से संबंदित है और एजार कफ ये भी किस संबंदित है पोलो से संबंदित है ऐसा याद रख सकते हैं फ्रद्वी और राध्दा क्लासिक एज में है चलिए अब आपको बताना है ये कोशन करेंट का भी था मैंने डिस्कस भी किया था लेको नस और्गनाईजिशन की अनुसार किस केमिकल के कारण काना किसली के बाग अत्यदिक तनाव में रहते हैं कोशन जो हैम मैंने ये बताए भी था और ये question current में चर्चे में भी रहा है 2017 में भी इन्होंने report दी थी अभी फिर से report दी है 2020 की glass में मैंने लिखाया हुआ है ये question आपको लेकोनस organization ये कहां का है ये हैदरावाद का organization है तेलांगना state का हैदरावाद का organization है लेकोनस और इन्होंने ये बताया था कि भारत में सबसे ज़्यादा तनाओ में रहते हैं रेंड थंबोर national park के रेंड थंबोर national park के बाग और उसके बाद मदप्रदेस में रहते हैं हमारे यहां के जल्दी से बताना है काना किसली national park के इसके अलाबा काना किसली के अलाबा हमारे हैं Banda ugald national park है यहां के tiger भी क्या है तनाओ में रहते हैं और इसका right answer अजाएगा Metabolahuit Metabolahuit यद रखिएगा इस chemical की वज़े से क्या है हमारे हां के tiger कैसे हैं ज़्यादा जो हैं तनाओ में रहते हैं लेकिन सबसे जगादा भारत में रहते हैं रन थंबोर के और दूसरे नमबर पर फिर हमारे हां के काना किसली के याद अखेगा तिसे नमबर पर फिर काना किसली तो आपको पता है मंडला जिले में पढ़ता है ये चली अब आपको बताना है जॉर्ज केसल भवन का निर्मान किस वर्स किया गया ये दोनों के हिसाब से important है state level के हिसाब से भी और national level से भी George Kessel Bhavan कहाँ पर है जल्दी से बताना है और इसका निर्मान कप किया गया है ये question discuss हो चुका है यहाँ पर जल्दी से बताईए बहुत सारे लोगों के right answer है चलिए अब इसका बताना है आंसर जल्दी बताते चलिए ठीक है न मेटाबोलाइट ड्रक्स नहीं है ये चलिए रिया चक्रवर्ती की याद नहीं दिलाए अभी कहीं ना कहीं option में आईगी रिया चक्रवर्ती तैयार हो रही है अभी जॉर्ज केसल भवन जल्दी से बताईए तो 1911 में मैंने आपको बताया था जब किंग जॉर्ज फिप्थ आय थे और मेरी आई थी मेरी मतलब क्या है इनकी वाइफ थी मेरी तो यह यहां रखिएगा यह दोनों आए हुए थे भारत 1911 में और जब भारत यह आया थे तभी जया है वो क्या है गेटवे ओफ इंडिया का उद्गाटन किया गया था मुंबई में गेटवे ओफ इंडिया यह भी कब बना है 1911 में ही बना है या दखिएगा इसके अलावा 1911 में और क्या हुआ था जन गन मन भी गाया गया था इनी को वेलकम करने के लिए जन गन मन भी इनने आये थे दिल्री दरवार में तो इन इननों ने दिया था कि राजधानी क्या है राजधानी क्या है कलक्तिभृ क्या ही जर्विये Ч no दिल्ली बनाने का दिल्री के राजजी का है 1911 में इनिसो ग्यारा में वẽ cleaner मही क्या है qe गया था 1911 मही और जोर्ज केसल भवन कहां पर है तो ये मादाव नेशनल पार्क में है सिवपुरी में जब ये आने वाले थे सिवपुरी लेकिन आये नहीं थे और इनके लिए क्या है जोर्ज केसल भवन का निर्मान कराये गया था तो एक ही दिन में ये कम्प्लिट हो गया है तो ये है जोर्ज केसल भवन कहां पर है सिवपुरी में है चलिए बढ़ते हैं आगे अब आपको बताना है नेमने में से कौन सी केस उच्छतम उसमी इमान रखती है बहुत ही प्यारा कोशन है एंटीपीसी के कोशन है ये जल्दी से बताना है जल्दी जल्दी सेयर कर द बताते हैं फटाबड़ बताईए बस पाच्छे कोशन और बचे हुए हैं फटाबड़ बताते चलिए जल्दी से बताना है क्या होगा राइट अंसर कुछ लोग भी भी बूल रहे हैं सभी लोग उनको लग रहा है कि सबसे उच्छितम उसमी मान इसी का होगा ना क्योंकि यह भाप लगा हुए अंगार लगा हुए तो उनको लग रहे हैं यह होगा खगनार रनावत जैसी जह फीलिंग आ रही है इसमें भाप अंगार गेस लेकिन राइट आंसर होगा प्राकर्तिक गेस ना natural gas, 160 जै वो Celsius डिग्री पर जै वो क्या है यह कैसी हो जाती है लिक्विट हो जाती है और इसलिए अपकम जगे पर जादा जैब बन जाती है यह एक सो साट डिंग्री पर यार्द रख़िएगा उबलती है और यह liquid हो जाती है फिर, तो सबसे दा उसमीं इमान किस का रहत किया था जल्दी से बताना है आपको फटा फट यस कुछ लोगों के राइट अंसर थे यह वाले कि दस जनवरी उनिस अक्तावन को किसने बिदान सभा में पेश किया था मद्ध प्रदेश का पहला आम बजट बहुत ही अच्छा कोश्चन है कि MPSI का कोश्चन भी है और वही कोश्चन जाय वो जैल पहरी में भी पूछा था इतने कोश्चन लगाना है और टेस्ट हमेशा देते चलें आप जितने ज्यादा जो लोग टेस्ट दे रहे हैं न सिलेक्शन उनी का होगा याद रखना बिना टेस्ट के कुछ नहीं होता है जल्दी से बताना है आपको पहला आम बजट किसने किया था ऑफसन जैवो बी जैवो राइट आंसर है मिस्टी लाल गंगवाल तो यह है याद रखेगा तो इन्हों नहीं पहला बजट हमारा मद प्रदेश का प्रारम किया था ये भी याद रखना है और एक और कोश्चन मिस्टी पूँचा था MPPS 2018 का कोशन था कि मदब्रदेस में योजना मद प्र Prester में पंच वर्सी योजना का प्रारम कौ से माना जाता है तो पंच वर्सी योजना तीसरी जो पंचवर्सी योजना थी यही मदब्रदेश की पहली पंचवर्सी योजना थी तीसरी पंचवर्सी योजना मदब्रदेश की प्रॉपर तरीके से पहली पंचवर्सी योजना थी चलिए इसके अलावा आप बताना है आपको मदब्रदेश के उजयन और रतला में स तापित किये गए हैं, इनका संबन्द किस्ते हैं, जल्दी से आपको बताना है, गाओ घर, जल्दी से आपको बताना है, village house सेटप किये गए है, village house का relation किस्ते है, old age education, मतलब बुद्धा पढ़ाई, जिसे हम लोग the world शिक्षा भी कहते हैं, या फिर ज्यायबो ग्रामीड़ सि सभवां मते हैं टीजू सारी लोकों का जा कि अंसर को ऑल्ड एज हिए शुकेशन से सममंद्य थी परोड शिक्षा या इसी को हम लोग बुलते हैं बुड़्डा पढ़ाई बुड़्डा पढ़ाई तो यह याद रखिएगा अच्छा कोशन है अब आपको बताना मद्विदेश का एक मात्र स्टोक एक्षेंज इन दौर में हैं और इसे कब स्टेबिलिस किया गया था जल्दी से बताना बहुत ही अच्छ बुड़्डेश का एक मात्र अब आपको बताना है कि कब स्टेबिलिस किया गया था इस्टोक एक्षेंज और यह कहां पर है इन दौर में है मद्विदेश का जल्दी से बताना है अब तो बहुत सारे लोग तुक्का मार रहे हैं बी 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 उनीस सो से थ ए हो जाएगा ए में स्टेबिलिस किया गया था उनीस सो तीस में यहां तकियेगा हिंदौर में और बी एसी बॉम्बे श्टोक एक्षेंज यह मद्विदेश का नहीं है यह भारत का सबसे पहला है कहां पर है मुंबई में है एसीया का भी सबसे पहला था यह निम लिखित म लगा देना यह उप्सन तो नहीं आएगा ना यह तो हम कुछ उप्सन नहीं मिल रहा था तो हमने यहीं रख दिये जल्दी से वताईए क्या होगा राइट अंसर टैनिस खिलाडी बताना है आपको दिल से खेलने वाली खिलाडी नहीं बतानी है तो राइट अंसर हो जाएगा रीता जेन ना राइट आंसर क्या जाएगा रीता जेन तो ये इंपोर्टेंट है या रखी का इन दौर से विलॉंग करती है ये इनका जन्म हुआ था इन दौर में ये 1912-1975 की मद में क्या है टैनिस है वो टेविल टैनिस प्लेयर रह चुकी है 1912 से लेकर 1975 की मद में क्या है इन्होंने जापान कोरिया वगेरा में जाकर क्या है टेविल टैनिस का प्रतिन दित्व किया है भारत की और से तो ये MP की हैं बहुत फैमस हैं इनको याद रखिए अब बताना ना भी किये रेक्टर में इनमें से कौन सा इधन काम करता है जल्दी से आपको बताना है कोईला यूरेनियम रेडियम या फिर डीजल बहुत ही important है जल्दी से बताईए second last question है रविंद राजपूत चलिए फटापट share करते चलिए यूरेनियम बहुत easy question है यूरेनियम आपको याद अखना है अभी भारत का समझोता हुआ current करेंट के ये हम बात करते हैं यूरेनियम चर्चे में रहा है बर्तमान में यदी हम बात करते हैं तो हमने किसकी साथ जह वो कजा किस्तान के साथ भारत का सम्झोता हुआ है याद खेगा यूरेनियम को लेकर कजाकिस्तान सबसे आदा आपको पता है कजाकिस्तान में यूरेनियम मिलता है पूरे वर्ल्ड में सबसे आदा प्रोडक्शन कहा होने लगा है अब कजाकिस्तान में होने लगा है और कजाकिस्तान में ही क्या है य 2018 में ये और इसके लायबह बर्तमान में ये सम्झड़ोता हुए है काजाकिस्तान के साथ भारत का और जादू गोड़ा जादू गोड़ा खान ये भी बहुत question फुच्टा है किस संब्णित है ये जादू गोड़ा जहरखंड में है ये यूरेनियम से संबंदित हैं तीन चार कुश्चन याद रखें चलिए बढ़ते हैं आगे अब आपको बताना है इसके लाबा मदब्रदेश के किस सहर में अखिल भारती इस्तर का फुट वर्ल टूर्नामेंट नई दुनिया ट्रॉफी का आयोजन हर बर्थ किया जाता है लाजिक लगा सकते हैं जल्दी से बताना है नई दुनिया ट्रॉफी का आयोजन हर बर्थ किया जाता है इंदौर भुपाल क्वालियर या जवलपुर में नई दुनिया की एक बहुत फैमस खेल पत्री का भी है जिसका नाम है खेल हलचल तो ये मदब्रदेश की एक मात्र क क्या है खेल पत्री का है खेल हलचल ये कहां से प्रकासित होती है जल्दी से बताईए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इंदौर ठीके ना और नई दुनिया ट्रॉफी भी कहां होती है तो इसका भी आंसर हो जाएगा इंदौर क्लियर है तो दोनों का आंसर है खेल पत् कहां होती है प्रतिवास इंदौर में होती है चलिए तो यह कोश्चन जहें आज हमारे यहां समाप्त होते हैं संगर्स जितना कठिन होगा जीत उतनी ही सांदार होगी ऐसा किसका कहना है स्वामी विवेका नंद का कहना है इसे भी याद रखिया पॉलिटी स्पिस्टाल अलड में चलिए है उसी प्राइज में इसको पढ़ाया जा रहा है सॉन आपको सबस्टेश इस इसाय तरय रावा में अलभाव है गउखुरॉफुर्य ऋर्हां में आपको हेल्प मिल जाएगी लेकिन मैं पूरा वहां के लिए स्वेड नहीं हूँ लेकिन जैबो फिर भी मैं बताता हूं कि 70 परशेंट जोग्रफी के कोश्चन आपको जैबो बन जाएंगे कहां के UPSC के चलिए तो यह आ रखिएगा सारे के सारे हम लोग इसमें इंडियन जोग्रफी वर्ल जोग्रफी भी कवर कराए जाएगी और यह आ रही है मदवदिस परिक्षा धाम और इसकी जह वो बिसेस्ता है साइद इसमें एड होगी तो मैं बता देता हूँ आज नहीं ह आज का मिलेगा संडे को मिलेगा संडे स्पेसल को हाना चलिए थैंक्यू सो मच सभी लोग जाने से पहले एक बास सेर कर दीजिएगा लाइक कर दें कमेंट करके चले जाएए चलिए थैंक्यू सो मच